बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हम अपने पाइथन प्रोग्रामिंग कोर्स में बुक फॉलो कर रहे हैं Simplified PythoNotes. अब हम चैप्टर सेवन स्टार्ट करते हैं लिस्ट्स एंड टोपल्स के बारे में। इससे पहले हम चैप्टर नंबर टू में स्किल इलेवन में हम देख चुके हैं कि पाइथन में बिल्ट इन डाटा स्ट्रक्चर्स कौन कौन सी हैं। फिर हमने उनकी दो कैटेगरीज बनाई, एक वो जो कि प्रिमिटिव हैं और एक वो जो कि नॉन प्रिमिटिव हैं। This chapter focuses on the sequence data structures या data types, in particular lists and tuples. These are built-in aggregate non-primitive data structures in Python. यानी पाइथन में आप जो भी कंप्यूटर प्रोग्राम बनाएंगे उसके लिए जो रेलिवेंट वेरिएबल्स चाहिए आपको, वो आपको लाजमी चाहिए होते हैं। मैथ में काम कर रहे होते हैं तब भी आप एक्स वाई आई जे के, कोई रियल नंबर, कोई इंटीजर्स, कोई एम एन मैट्रिसेस, कोई एक्स वाई सेट्स वगैरह अज्यूम करते हैं ताकि वो उन ऑब्जेक्ट्स या उन वैल्यूज़ को, उन एलिमेंट्स को कंटेन करें, as a container role play करें जिनको, जिन पर आपने काम करना है। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ऐसा ही है कि आप वेरिएबल्स डिक्लेयर करते हैं, वो प्रिमिटिव भी हो सकते हैं और नॉन प्रिमिटिव भी। फ्लोट, इंट, ये आपने देखा था कि ये प्रिमिटिव डाटा टाइप्स थी, यानी एक वक्त में इनको एक वैल्यू मिलेगी, एक वेरिएबल को एक वैल्यू मिलेगी, तो ये इस तरह से प्रिमिटिव हो गई। और नॉन प्रिमिटिव में ये है कि आ, कई प्रिमिटिव मिला के बनेगी एक नॉन प्रिमिटिव डाटा टाइप, और इनको हम सीक्वेंस डाटा टाइप्स भी कह सकते हैं। तो उसमें दो लिस्ट एंड टोपल्स दो बहुत बेसिक डाटा टाइप्स हैं, वो हम इस स्किल में बात करेंगे उस पर। ये हमारा स्किल ट्वेंटी नाइन है, creating lists and tuples. These are used to represent ordered collection of items, यानी कुछ आइटम्स या ऑब्जेक्ट्स हैं, कुछ चीज़ें हैं, कुछ वैल्यूज़ हैं आप कह लीजिए, उनकी वो एक तरतीब में होनी चाहिए। तो वो जो ऑर्डर्ड होंगी वो उसके लिए इस्तेमाल होगा, यानी आपने एक तर, जब रखेंगे तो एक तरतीब उनकी तय हो जाएगी। Each item represented in an object or instance of any non primitive data structure is called an element. यानी कोई भी आप नॉन प्रिमिटिव डाटा स्ट्रक्चर ले लें तो, तो कोई उसकी एक, उसका एक इंस्टेंस या उसका एक ऑब्जेक्ट ले लें तो जो उसके मेंबर्स होंगे, उसके अंदर जो आइटम्स मौजूद होंगे वो उसके एलिमेंट्स कहलाएंगे। For addressing each element, for addressing each element is assigned a number that specified, that specifies its position और इंडेक्स। यानी उस लिस्ट या टोपल के अंदर जो एलिमेंट्स मौजूद हैं उनमें से हर एक की जो पोजीशन है वो बताने के लिए उसे कोई ना कोई नंबर असाइन किया जाएगा। अब डायरेक्ट मैं मिसाल पे चलता हूँ, ये आपके सामने list one, list two, list three, list four, list five के नाम से पांच वेरिएबल्स हैं और इन पांच वेरिएबल्स को हम पांच अलग अलग लिस्ट असाइन करते हैं।
तो हमें ये नज़र आ रहा है कि लिस्ट वन में पाँच, बारह, तीन, चार, पच्चीस, छः, सत्रह, दो, ये लिस्ट के एलिमेंट्स हैं। इस तरह से बाकी लिस्ट में अपने अपने एलिमेंट्स हैं। अब पहली जो लिस्ट वन है इसके सारे एलिमेंट इंटीजर हैं, एलिमेंट्स को कोमास के ज़रिए से सेपरेट किया गया होता है। लिस्ट टू में इंटीजर वन है, इंटीजर फोर है, लेकिन बाकी तीन एलिमेंट्स फ्लोट हैं। लिस्ट थ्री में चारों एलिमेंट्स चार मतलब चार एलिमेंट्स हैं, चारों अलग अलग स्ट्रिंग्स हैं। ये अलग बात है कि स्ट्रिंग के अंदर सिर्फ एक करेक्टर इस्तेमाल हो रहा है। लिस्ट फोर में मिक्सचर बढ़ गया, फिजिक्स नाम का एक स्ट्रिंग है, बी नाम का स्ट्रिंग है, 86.5 नाम की एक इतनी वो फ्लोट टाइप की वैल्यू है और एक इंट भी है, मिक्सचर हो गया। और लिस्ट फाइव एक एम्प्टी लिस्ट है जिसको हम बाद में एलिमेंट्स दे सकते हैं। अगली ख़ास बात जो पहले देखने वाली थी वो ये है कि जो लिस्ट के एलिमेंट्स हैं उन्हें कोमा से सेपरेट करते हैं और उसके बाद स्क्वेयर ब्रैकेट्स में एनक्लोज कर सकते हैं। तो जो इस तरह का ऑब्जेक्ट होगा उसे पाइथन में लिस्ट नाम देते हैं, या यूं कह लें कि पाइथन में लिस्ट क्रिएट करने का ये एक बेसिक सा तरीका है। और तरीके भी हैं लेकिन फिलहाल ये एक बड़ा आसान सा तरीका है। A list is a built in aggregate non primitive data structure in Python, यानी पाइथन के अंदर ये एक नॉन प्रिमिटिव डाटा टाइप मौजूद है और ये बिल्ट इन है। A list is an ordered sequence consisting of multiple data items of arbitrary data types, यानी इसमें ऐसा मुमकिन है लिस्ट के जो एलिमेंट्स हैं उनकी टाइप कोई भी हो सकती है, मिक्सचर भी हो सकता है। और दूसरी बात यह कि वो ऑर्डर्ड होंगे, यानी अगर मैं किसी एलिमेंट की तरतीब बदल दूंगा, एक, एक नई लिस्ट बनाऊं, एक नई ब्रैकेटिंग करूं और थोड़ी तरतीब ज़रा सी बदल दूंगा उसमें, तो जो नई चीज़ आएगी वो डिफरेंट लिस्ट होगी पहले के निस्बत। तो ऑर्डर्ड है, एक ख़ास तरतीब है, तरतीब बदलेंगे तो चीज़ बदल जाएगी, वो चीज़ वो नहीं रहेगी। आल्सो उसके बाद क्या है, अ लिस्ट is mutable. जो ख़ास एक कंसेप्ट है वो क्या है कि लिस्ट एक म्यूट लिस्ट म्यूटेबल होती है। इसका मतलब क्या है, the elements of a list can be replaced after assignment, यानी आपने कुछ एलिमेंट्स की लिस्ट बना ली है और बाद में आप चाहें कि उसके एलिमेंट्स को चेंज किया जाए, कम ज़्यादा किया जाए, या किसी एलिमेंट मतलब एलिमेंट्स उसमें मज़ीद डाले जाएं या जो मौजूद है निकाल कुछ निकाल दिए जाएं उनमें से, या सारे निकाल दिए जाएं, या आ, किसी एलिमेंट की वैल्यू बदल दी जाए, रिप्लेस कर दी जाए, तो ये सारी चीज़ें अलाउ हैं। इसकी वजह क्या है कि लिस्ट म्यूटेबल होती है। इसके मुकाबले में जो इस चैप्टर में नेक्स्ट टॉपिक आने वाला है टोपल्स का, तो टोपल्स में और लिस्ट में बुनियादी फ़र्क यही है कि लिस्ट म्यूटेबल होती है जबकि टोपल्स इम्यूटेबल होते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आप टोपल का एलिमेंट चेंज करने जाएंगे तो अगर तो डायरेक्ट चेंज कर रहे हैं तो वो अलाउ नहीं करेगा, एरर शो कर देगा, जबकि लिस्ट का एलिमेंट चेंज हो जाएगा। अभी अभी हम आगे मिसालों में देखेंगे। और अगर किसी ख़ास वैलिड तरीके से टुपल का एलिमेंट चेंज कर भी लेते हैं तो वो एक्चुअली एक नया टुपल क्रिएट हो चुका है, पहले वाला टुपल नहीं होगा। जबकि लिस्ट में लिस्ट जो पहले से मौजूद है वही बरकरार रहेगी अगर आप इसमें चेंजिंग करते हैं तो वो नई जो मॉडिफाइड लिस्ट होगी वो यही एक्चुअली ऑब्जेक्ट होगा, आप इसी में तब्दीली कर रहे होंगे। इन दोनों बातों में मज़ीद क्या फ़र्क है वो आप आगे चल के देखते हैं।
A one-dimensional list is created by placing all the elements in square brackets separated by commas. ये हम देख चुके हैं। A list can have any number of elements. They can be of a mix of different primitive data types, integer, float, string and boolean. यानी जो प्रिमिटिव टाइप्स हैं उनमें से कोई भी हो सकती हैं और मिक्सचर होता है, बल्कि and non primitive data types भी हो सकती हैं। यानी कि लिस्ट लिस्ट्स की भी बन सकती है। कुछ एलिमेंट्स इसके हो जाएँ सिंगल एलिमेंट्स और कुछ एलिमेंट्स इसके लिस्ट के तौर पे, लिस्ट के अंदर लिस्ट शामिल हो चुकी है। दस लिस्टों की एक लिस्ट बन गई है, तो पाइथन इसको अलाउ करता है। The following four Python statements create one dimensional lists with name list one, list two, list three, list four. ये चार बनती हैं और पांचवी जो है बता दिया गया है here list five is an empty list. Tuples में बस ये है कि वो इम्यूटेबल होते हैं। ये अब इसमें मकसद क्या है इसका, Once assigned, the elements of a tuple can neither be changed nor increased in number nor removed from the tuple. और आप रिमूव कर पाते हैं या कुछ में चेंज कर पाते हैं, जो चीज़ वजूद में आएगी वो दर हकीकत एक नया टुपल होगा। चलें जी, हमने इस मिसालें यहाँ पे T P one, T P two, T P three, T P four, T P five, T P six, ये हमने छः टुपल्स क्रिएट किए हैं। इसमें यह है कि हम इसके जो कोमा सेपरेटेड हैं, अगर हम इसके गिर्द ब्रैकेट नहीं भी लगाते तब भी चलेगा। Uh, the sequence of the elements of a tuple can optionally be enclosed, optionally be enclosed in parenthesis. यानी अगर हम ना भी एनक्लोज करें तब भी टुपल वजूद में आ जाएगा, और आप चाहें तो आप उसे पैरेंथेसिस में करेंगे, स्क्वायर ब्रैकेट्स में एनक्लोज नहीं करेंगे। तो ये मिसालें पहले जैसी हैं, लेकिन ये इन एग्जाम्पल्स में जो छह एग्जाम्पल्स हैं इनमें टुपल क्रिएट हो रहा है। टी पी सिक्स वाला एम्प्टी टुपल है। अब नोट करें कि ये जो है एक्चुअली क्या है, एट के बाद कोमा लगा हुआ है और टी पी फोर में भी एट के बाद कोमा है। ये दो अलग अलग टुपल क्रिएट हो रहे हैं जिसमें सिर्फ एक ही एलिमेंट और वो एट है। अगर हम यहाँ पे कोमा नहीं लगाएंगे फॉर एग्जांपल तो ये टुपल ट्रीट नहीं होगा। अगर हम कोमा हटा देंगे तो सिंगल वैल्यू बन जाएगी ये तो। तो इसलिए उसको कन्फ्यूजन दूर करने के लिए, टुपल को इम्तियाजी हैसियत देने के लिए कि एक एलिमेंट वाला टुपल क्रिएट होने जा रहा है, तो सिंगल एलिमेंट के बाद भी कोमा लगा देंगे। पैरेंथेसिस यूज करें ना करें वो टुपल ही क्रिएट होगा। For further discussions, we create a list, my list, a list vals, a tuple ABC and a tuple XYZ as follows. यानी आगे हम इस मिसालें डिस्कस करने के लिए हम दो लिस्टें और दो टुपल्स बना लेते हैं। एक लिस्ट का नाम है my list, एक का नाम है वेल्स। My list के अंदर पाँच बारह माइनस सात जीरो बारह है और वेल्स के अंदर थ्री जी स्ट्रिंग है और फोर पॉइंट फाइव वैल्यू है और बाल नाम का बाल एक स्ट्रिंग है, बी ए डबल एल, उसमें चार करेक्टर्स हैं। ए बी सी टपल है four ten minus nine, X Y Z tuple है bag twenty three minus six two point four. तो उसमें भी जो है एक्स वाई जी वाले टपल में मिक्सचर आ गया है डिफरेंट डेटा टाइप्स का।
Once created, the data type of a list or tuple can be determined using the built-in function type as below. यानी माई लिस्ट क्रिएट हो चुकी है, इसकी टाइप पूछें। ये मैंने यहाँ पे इसकी टाइप पूछ ली, इसकी, और इस जो टाइप आ गई उसे प्रिंट करवा लें। तो जो माई लिस्ट है वो एक लिस्ट है, उस वो लिस्ट क्लास लिस्ट से बिलोंग करती है, और टुपल जो जो एक्स वाई जी है ये क्लास टुपल से बिलोंग करता है। तो इससे मालूम पता हमें हो गया कि एक्स माई लिस्ट दर हकीकत जो भी थी, हमें नहीं, अगर नहीं भी मालूम क्या चीज़ थी ये, तो इसका टाइप प्रिंट करवाने से पता चल गया वो लिस्ट है, और एक्स वाई जी की टाइप प्रिंट करवाने से पता चल गया कि वो एक टुपल है। तो मेरा ख्याल है तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड सी बातें हो रही हैं। हमने बात की कि पाइथन के अंदर लिस्ट क्या होती है, कैसे क्रिएट करते हैं, जो है टुपल क्या है वह कैसे क्रिएट करते हैं। दोनों बेसिकली क्या हैं, सीक्वेंस डेटा टाइप्स हैं, ऐसे वेरिएबल्स हैं जिनको आप मल्टीपल वैल्यूज़, पूरी वैल्यूज़ की फहरिस्त एक, एक जो है बंच, एक एग्रीगेट उसे प्रोवाइड कर सकते हैं। और जो पैर जो होगी लिस्ट, उसके एलिमेंट्स को आप स्क्वेयर ब्रैकेट्स में क्लोज करेंगे और कोमा के ज़रिए से सेपरेट करते हुए लिखेंगे। टुपल में यही चीज़ है, लेकिन साइडों पे या तो ब्रैकेट्स लगाएं ही ना या फिर पैरेंथेसिस लगा दें। लिस्ट जो है वो म्यूटेबल हैं, यानी कि चेंज हो सकती हैं। टुपल जो हैं वो इम्यूटेबल हैं, यानी एक बार टुपल बन गया आप उसे किसी भी अंदाज में चेंज नहीं कर सकते। अगर आप करते हैं तो एरर आ जाएगी, और अगर आप किसी वैलिड तरीके से चेंज करने की कोशिश करते हैं और तो वो जो चेंज आएगी वो दर हकीकत आपको लगेगा कि ओरिजिनल टपल चेंज हो गया, लेकिन वो दर हकीकत ओरिजिनल चेंज नहीं होगा, बल्कि ओरिजिनल से के ज़रिए से ओरिजिनल को इस्तेमाल करके एक और टुपल वजूद में आ जाएगा और मेमोरी में वो मतलब उसकी एग्जिस्टेंस होगी। नया वजूद में आने से मतलब ये है। टुपल की लेंथ या लिस्ट की लेंथ से क्या मुराद है, जितने उसमें एलिमेंट होंगे उस उसकी जो है वो लेंथ है। अगर आप ये एल ई एन नाम का बिल्ट इन फंक्शन अप्लाई करते हैं माई लिस्ट पे, या एल ई नाम एल ई एन नाम का अप्लाई करते हैं ए बी सी पर, तो इसका जवाब जो आएगा वो पाँच और तीन आएगा रेस्पेक्टिवली, यानी माई लिस्ट के पाँच एलिमेंट्स और ए बी सी के तीन एलिमेंट्स। सिंपल कमांड आप खुद रन करके इसे टेस्ट करें, यानी अगर आप माई लिस्ट की जो वेरिएबल नेम है अगर आप पास करेंगे इसे एल ई एन नाम को, तो इसका जवाब पाँच आ जाएगा, क्योंकि इसमें एक दो तीन चार पाँच एलिमेंट्स हैं। और ए बी सी में कितने हैं, फोर टेन माइनस नाइन तीन हैं, तो इसका रिस्पॉन्स तीन आ जाएगा। तो ये एल ई एन नाम का फंक्शन जो है वो लिस्ट के लिए भी है, टपल्स के लिए भी है। Performs a reduction operation as is it reduces the list और tuple to a single value, मानी हमें एक सिंगल वैल्यू बना के देगा। तो एक तरह का इस, इस ऐसी चीज़ों को हम कहते हैं reduction operation. Addressing an individual elements of a list और टपल, यानी अगर आपने किसी एलिमेंट को एड्रेस करना है तो उस, यानी उसको रेफर करना है या उसको एक्सेस करना है। मैं आपसे कहूँ कि कोई लिस्ट है उसका पहला और दूसरा एलिमेंट ऐड कर दें, तो पहला और दूसरे का नाम कैसे लेंगे?
यानी किसी भी मखसूस एलिमेंट को अगर आपने इशारा करना है फलां फलां एलिमेंट, तो इस मकसद है आप उसे एड्रेस कर रहे हैं, आप उसे एक्सेस कर रहे हैं, आप उसे रेफर टू कर रहे हैं। तो रेफर टू करने के लिए या एक्सेस या एड्रेस करने के लिए क्या तरीका है? उसको सिंपल तरीका ये है कि उस लिस्ट के नाम के सामने स्क्वेयर ब्रैकेट के अंदर जब आप ज़ीरो लिखेंगे तो उससे मुराद है कि वह पहली वैल्यू, वन से मुराद है दूसरी वैल्यू, टू से मुराद है तीसरी value. My list square bracket three का मतलब क्या है कि ये चीज़ असल में पूरी चीज़ ये वाली, ये क्या है, माई लिस्ट थ्री, यानी माई लिस्ट का चौथा एलिमेंट, और वो क्या है, उसकी वैल्यू इस केस में ज़ीरो है। इस तरह टुपल में वही चीज़ है कि टुपल का नाम लिखा, उसके बाद पैरन सॉरी स्क्वेयर ब्रैकेट में इंडेक्स नंबर देंगे। बेसिकली क्या है, इंडेक्स नंबरिंग है, जो प्ला यानी कि प्लाट नंबर आप समझ लें कि एक दो तीन चार पाँच, इस माई लिस्ट में पाँच कमरे हैं। पहले कमरे का नंबर है ज़ीरो, दूसरा कमरा वन है, तीसरा कमरा टू है, ती, चौथा कमरा जो है वो ज़ीरो है, चौथा कमरा वो थ्री हो जाएगा नंबर उसका, और पांचवें कमरे का नंबर पाँच है, पाँच सॉरी चार है। तो ज़ीरो से लेकर zero one two three four ये लोकेशन नंबरिंग हो गई है। कमरा नंबर ज़ीरो में पाँच है, कमरा नंबर एक यानी जो दूसरा कमरा है असल में उसमें बारह है, इस नेक्स्ट कमरे में जिसका कि इंडेक्स टू है वो माइनस सेवन है, उसका कंटेंट यानी एक कमरे का नंबर है, तख्ती लगी हुई है उसके ऊपर पहचान के लिए, उसको रेफर करने के लिए, एड्रेस करने के लिए, एक्सेस करने के लिए, और दूसरा है उसके अंदर क्या मौजूद है। तो वो एलिमेंट जिसको आप माई लिस्ट थ्री करके रेफर करेंगे उसके अंदर ज़ीरो मौजूद है। सेम इस तरह बाकी का भी हो जाएगा। पाइथन इंडेक्स नंबरिंग दो तरह से अलाउ करता है, यानी ज़ीरो से लेकर फोर तक भी हम इसे कह सकते हैं नंबरिंग इन लोकेशंस की, इन मेंबर्स की जो नंबरिंग है। और दूसरा तरीका साथ जो चूँकि बैकग्राउंड में हो, हो चुका होता है वो क्या है, आखिरी वाले को आप माइनस वन कहते हैं, सेकंड लास्ट को माइनस टू, ये माइनस थ्री, ये माइनस फोर, ये माइनस फाइव लोकेशन हो जाएगी। तो इस तरह से माई लिस्ट माइनस वन बारह हो गया, my list minus two zero हो गया, माई लिस्ट माइनस थ्री की वैल्यू माइनस सेवन है। यानी ये सारी चीज़ माई लिस्ट माइनस थ्री ये असल में माइनस सेवन है, और ये पूरी value my list minus four जो होगी वो बारह है। तो इस तरह से इंडेक्सिंग ऐसे भी हो सकती है। सेम केस टपल के लिए। इसकी जो पिक्चर वाइज रिप्रेजेंटेशन करनी तो फॉर एग्जांपल इसी को देख लें, ये आपके पास बी नाम की एक लिस्ट है, पाँच बारह माइनस सात ज़ीरो बारह, उसके उसके अंदर कॉन्टेंट्स मौजूद है, पांच कमरे हैं, और कमरों की नंबरिंग जो है, पहले कमरे का नंबर है जो है वो ज़ीरो है, अगले का वन है, टू है, थ्री है, फोर है। और इसको एक्सेस करने के लिए हम क्या करेंगे, ये बी ज़ीरो की वैल्यू पाँच है, बी वन की वैल्यू ट्वेल्व है, बी टू की वैल्यू माइनस सेवन है, बी थ्री की वैल्यू ज़ीरो है, और बी फोर की वैल्यू ट्वेल्व है। और जो रिवर्स नंबरिंग अलाउ है, नेगेटिव इंडेक्सिंग, बैकवर्ड इंडेक्सिंग जो पाइथन में अलाउ है, उसके मुताबिक ये वैल्यू बारह जो है ये असल में क्या है, बी माइनस वन लोकेशन पर पड़ी है। ये B minus two, B minus three, B minus four, ये बी माइनस फाइव, इस तरह से नंबरिंग हम उनकी कर सकते हैं।
While addressing an individual elements of a list, if the index is out of the range of the list or tuple, an index error occurs. आप कहते हैं मुझे बी सेवन चाहिए, बी के अंदर ब्रैकेट में सेवन लिख दें, सेवन तो है ही नहीं है, वो तो बी जीरो बी फोर तक है, तो वो इसमें फिर इंडेक्स एरर आ जाएगा। अच्छा, यहाँ पे एक्टिविटी की गई है कि हम ऐसे अपडेट कर सकते हैं। ये देखें जी, माई लिस्ट बनाई गई, उसको हमने क्या किया, प्रिंट करवा लिया, इसका रिस्पांस यहाँ पे ये आ जाएगा, हमने प्रिंट करवा लिया। फिर उसके बाद हमने my, my list three equal to eighty, यानी एटी एट की वैल्यू ली, जाए कहाँ रखनी है, माई लिस्ट के अंदर वो इंडेक्स नंबर जहाँ पे ती-, वो लोकेशन जिसका इंडेक्स तीन है, वो कौन सी होगी, ये ज़ीरो वाला हो गया पाँच, वन पे टू हो गया, टू पे माइनस सेवन हो गया, सॉरी वन पे ट्वेल्व हो गया, टू पे माइनस सेवन हो गया, जो थ्री वाला है वो ये ज़ीरो पड़ा हुआ है। हम कहते हैं वहाँ पे जाके एटी एट रख दो, तो उसके बाद हम प्रिंट करवाएंगे तो नीचे जो आप देखें नोट करें कि ज़ीरो की जगह पर एटी एट आ चुका है। ये आपको परफॉर्म करके देखें। उसके बाद हमने प्रिंट जस्ट इसलिए करवाया कि एक लाइन हम खाली छोड़ दें। इसके बाद क्या किया, नोट करें, ए बी सी नाम का टुपल बनाया, उसकी प्रिंट, प्रिंट करवाया तो ये प्रिंट होकर आ गया फोर टेन माइनस नाइन नीचे प्रिंट होकर आ गया है। फिर हमने कहा A B C one equal fifty five, क्या मतलब है, फिफ्टी फाइव जाके रख दें ए बी सी के अंदर उस लोकेशन पर जिसका इंडेक्स वन हो। तो अभी वो लोकेशन जिसका इंडेक्स वन है वो टेन है, ज़ीरो वाला फोर है, वन वाला टेन है और टू वाला माइनस नाइन वैल्यू है वहाँ पे। हम कहते हैं कि वन वाले पे जाके फिफ्टी फाइव रख दो, वन वाले पहले से टेन पड़ा हुआ है, लेकिन चूंकि टुपल है तो टुपल की जो, अ, कोई भी स्पेसिफिक लोकेशन या एलिमेंट है वो हम उसे चेंज नहीं कर सकते। तो हमने कहा जब A B C one equal fifty five, tuple does not support item assignment, यानी इस तरह से हम चेंज नहीं कर सकते, तो टाइप एरर आ गई है, टुपल टाइप के अंदर ये चीज़ अलाउ नहीं है, तो इस तरह से एरर आ जाएगी। यही काम हमने लिस्ट में किया था, कोई मखसूस लोकेशन थी उसको हमने, अ, अपडेट करने की कोशिश की, वो अपडेट हो गई, टपल में अपडेट नहीं होगी बल्कि टाइप एरर आ जाएगी। और अगर हम कोई ऐसा एलिमेंट एक्सेस करते हैं जो इस रेंज से बाहर हो, यानी इस बी फोर से आगे जाए कहीं हो या माइनस फाइव से नीचे कहीं हो, तो बी ऑफ that लिखेंगे तो मसला आ जाएगा। अच्छा, अब देखें जी, ये, अ, लिस्ट फोर में से एक वैल्यू उठाई, फ-, दो-, एक और उठाई वैल्यू, वो के वन को दी, के टू को दी, एक्स वाई जी में से उठाई, एक्स वाई जी में से एक और वैल्यू उठाई, उसको के फोर कहा, तो चार अलग अलग वैल्यूज़ आ गई हैं और वो जिस टाइप की थी उनकी टाइप प्रिंट हो जाएगी। तो इस केस में हम, हम देख चुके थे पहले ऊपर जो हमने बनाया था लिस्ट फोर और एक्स, एक्स वाई जी वगैरह, तो उसके मुताबिक हमने जो वैल्यूज़ पिक की हैं तो वो ये इस तरह से आ गई हैं। तो हम-, हमने सिर्फ, फिलहाल सिर्फ ये किया, पहले चारों की टाइप प्रिंट करवाई। तो के वन की टाइप क्या थी, वो स्ट्रिंग है, के टू फ्लोट है, के थ्री स्ट्रिंग है और के फोर इंटीजर है। जहाँ से उठाया गया था उस उठाने उठाए गए की वजह से उसकी टाइप वो बन गई है।
ऊपर तक हम देख सकते हैं कि, अ, लिस्ट फोर में क्या एलिमेंट्स थे, और अगर हम उसे चाहें तो प्रिंट करना, हम उसे यहाँ पे प्रिंट भी कर लेते हैं। लिस्ट फोर, ये हमारे पास लिस्ट फोर है। ऐसे ही जो एक्स वाई जी है वो हम दोबारा बना लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि लिस्ट फोर का पहला एलिमेंट वो बी है और वो उसकी टाइप स्ट्रिंग आई, के वन एक स्ट्रिंग होगा। टू वो कौन सा होगा, जीरो वन टू, टू पे है एटी सिक्स पॉइंट फाइव, तो ये एक फ्लोट है, तो के टू की वैल्यू फ्लोट आ जाएगी टाइप उसकी, तो के टू की फ्लोट आ गई है देखिए। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। अभी चूँकि मिक्सअप हो रहा है, आप चाहें तो यहाँ पे वो कर दीजिए, सेंटेंस लगा दें कि टाइप ऑफ के वन यहाँ पे लिख दें, टाइप ऑफ के वन। तो इस तरह चाहें तो हम अपने जुमले को बेहतर भी कर सकते हैं। उससे ये होगा कि हमें स्क्रीन पे के टू के थ्री वर्डिंग कुछ भी रख सकते हैं, डबल कोट्स में जो वर्डिंग आती हैं वो तो आप जानते हैं कि वो स्क्रीन पे एज it is नज़र आ जाएंगी। उसमें उसको हम मतलब वो एज एज सच कोई वो वैल्यूज़ नहीं है, सिर्फ जो इस डबल कोट के अंदर है वो एज it is नज़र आ जाएगा हमें। अगर हम इसे एग्जीक्यूट करना चाहें चल के, तो चले हम देखते हैं जाके, हमने पेस्ट कर लेते हैं और अब हमने इसे एग्जीक्यूट किया तो ये देखिए type of K one is class string float, जो उनकी टाइप्स थी वेरिएबल की वो आ चुकी है। उसके बाद नेक्स्ट हमने क्या किया था, ये ये हमने सिर्फ एक line as it is print करवा दी डैश, ताकि थोड़ा सेपरेट हमें नजर आए। उसके बाद हमने लिस्ट फोर में कहा कि list four one equal to forty five, यानी लिस्ट वन की जो लोकेशन इंडेक्स वन है, पहली वाली ज़ीरो होगी फिजिक्स, दूसरे में बी पड़ा हुआ है, आप उसे कहते हैं वहां जाके बी वाले स्ट्रिंग को हटा के फोर्टी फाइव रख दें। हमने ऐसा किया और के वन की वैल्यू हमने टेन कर दी है। अब जाके जब हमने दोबारा किया लिस्ट, लिस्ट फोर और के वन, ये हमने जाके जब जब इसकी वैल्यू प्रिंट करवाई तो आप देख सकते हैं कि लिस्ट फोर भी अपडेट हो गया और के जो के वन की वैल्यू है वो टेन प्रिंट हो गई। और इस मौके पे अगर आप इनकी टाइप प्रिंट करवाना चाहें, अगर हम एक्सपेरिमेंट करते हैं छोटा सा, वो ये कि हम इनकी टाइप प्रिंट करवा लेते हैं। के वन की टाइप है और लिस्ट की टाइप है, लिस्ट फोर का टाइप तो उसकी वही रहेगी कि वो एक लिस्ट ही है, लिस्ट फोर। और इसके बाद हमने जो के टू है, पहले के वन एक स्ट्रिंग था क्योंकि हमने लिस्ट फोर का ये वाला एलिमेंट के वन में रखा था और अब के वन को हमने चेंज कर दिया है, तो के वन की अगर हम टाइप प्रिंट करवाएंगे तो इस केस में जो आएगा वो आप देख सकते हैं कि लिस्ट फोर तो वैसे की वैसे लिस्ट लिस्ट ही है, जबकि के वन पहले जो हमने स्ट्रिंग प्रिंट किया था अब वो चूँकि वैल्यू हमने बदल के उसे टेन कर दिया है, तो अब वो के वन की टाइप जो है वो आई है इंटीजर की। तो यानी कि जो हम टाइप बदल के नई टाइप लेकर नया एलिमेंट लेकर आ जाएंगे, उस एलिमेंट को उठा के अगर आप उसकी वैल्यू आप यूज़ उसकी टाइप प्रिंट करवाएंगे, जो नई वैल्यू आई है उसके मुताबिक उसकी टाइप बन जाएगी। इसी तरह से पहले हमने के वन वेरिएबल में लिस्ट का एक एलिमेंट उठा के रखा, ये देखिए कि लिस्ट फोर का एलिमेंट इंडेक्स वन वाला वो हमने के वन को दिया, बाद में हमने के वन को चेंज कर दिया उस वेरिएबल को। तो जब वो चेंज हो गया वेरिएबल तो उसकी टाइप जब प्रिंट करवाई गई तो टाइप भी चेंज हो चुकी है और चेंज्ड वैल्यू भी सामने आई है। तो इस तरह से हम कर सकते हैं। इसके बाद कुछ और टॉपिक्स इसके अंदर लिस्ट को ज्वाइन करने के साथ दो लिस्टें जोड़ के एक लिस्ट बना दें, टुपल जोड़ दें आपस में, एक नया टुपल बना लें, इस तरह कुछ एक्टिविटीज़ ये की हैं। ये हम चलें हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। बहुत सिंपल है, अगरचे आप यहाँ पे स्क्रीन रोक रोक के भी चाहें तो आप इसको परफॉर्म कर सकते हैं। उसके बाद स्किल।